गुरू चकाचक में आपका स्वागत है आज हम लेकर आए हैं 6 और 7 अक्टूबर के करेंट जी के जो आपके एक्जाम्स के लिए काफी इंपोर्टेंट है इन दो दिनों में देश और दुनिया में कई घटनाए घटी है उनमें से 20 इंपोर्टेंट जी के इस वीडियो में है अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी कर लें ताकि नए वीडियोज के नोटिफिकेशन मिलता रहे तो चलिए शुरू करते हैं हाल ही में किस राज में परधानमंतरी रसोई गैस पंचायत सुरू की गई है एंसर है गुजरात में हाल ही में चीन में भारत के राजदूत के रूप में किसे नियुक्त किया गया है एंसर है गौतम पंबावले Next, हालही में किस Airways ने फलाई नाव पे लेटर योजना की शुरुआत की है Answer है इतिहाद Airways ने Next, हालही में सिकाली उत्सव कहां पर मनाया जा रहा है Answer है नेपाल में Next, हालही में विदेश मंत्राले में सचीव के रूप में किसे नियुक्त किया गया है Answer है विजय कोखले Next, हालही में लिविंग लिजेंट पुरसकार से किसे सम्मानित किया गया है Answer है महताब बामजी Next, हालही में सरला पुरसकार से किसे सम्मानित किया गया है Answer है बनज देवी हालही में अरुनाचल परदेश के तवांग छेतर में भारत का कौन सा हेलिकॉप्टर क्रैस हुआ एंसर है MI-17 हालही में किस अस्थान पर इसरो द्वारा सोध केंदर अस्थापित किये जाने की घोसना की गई है एंसर है गुवाहाटी नेक्ष्ट, 2017 के नोबेल साहित्य पुरसकार के लिए किनका चैन किया गया है एंसर है काजुओ इसी गुरो नेक्ष्ट, सौम्या स्वामी नाथन किस वैस्विक संस्था की उप महादिन्नी देशक बनी है एंसर है W-H-O नेक्ष्ट, किस लेखिका को मर्नो परांत परतिष्टित अन्ना पुलित कोवस काया अवार्ड परदान किया जाएगा एंसर है पत्रकार गौरी लंकेश नेक्ष्ट, बैंगलोर मेट्रो परियोजना के चरन दो हेतु भारत ने European Investment Bank से कितने मिलियन यूडो का वित्ये समझोता किया है एंसर है 300 यूडो नेक्ष्ट, फोर्ब्स द्वारा जारी देश के सिर्श सौ अमिरों की वार्षिक सूची में साथ महिलाओं में सबसे पहला अस्थान किन्हे परदान किया गया है एंसर है सावित्री जिन्दल नेक्ष्ट, भारत वंसी पुर्फेशर को नीसा डी सिलवाड को कैंसर पर सोध हे तू SOAR अवार्ड परदान किया गया पुरसकार के तहत उन्हें कितने मिलियन डॉलर अनुदान के रूप में परदान किये जाएंगे एंसर है 8.1 मिलियन डॉलर नेक्ष्ट, भारतिय मुल्के अजित पई को अमरीकी संचार आयोग का कारेकारी अध्यक्ष नियुक्तिया गया अजित पई ने यह परभावसाली पद कौनसी बार संभाला है एंसर है दूसरी बार नितिन गटकरी ने डिगलीपूर में किस ट्रंक रोड की अधार सीला रखी है एंसर है अंडमान ट्रंक रोड नेक्ष्ट, पहला आसियान भारत संगित समारो का आयोजन किस शहर में आयोजित हुआ है एंसर है दिल्ली हाल ही में किस संस्था ने क्रेसिम आदित्य बिर्ला जी ए सी एल पर करोरों का जुर्माना लगाया है एंसर है भारतिय परतियस्पर्धा आयोग नेक्स्ट आस्ट्रेलिया के किस तेज गेंतबाज ने 6 अक्टूबर 2017 को पर्थम सेर्णी और एक दिवस्य क्रिकेट से सन्यास ले लिया एंसर है जौन हेस्टिंग्स बने रहिए इस चैनल के साथ और वीडियो को लाइक, कॉमेंट और सेयर करना न भूलें और हाँ सब्सक्राइब भी करना न भूलें, धन्यवाद